So Hello Guys, ये है T2 Pro 5G Smartphone और आज मैं आपको इसकी कोई Convoxing Plus Review देने वाली हूँ Guys, हमारे ये वीडियो ना बहुत ज़्यादा लेट आ रहा है लेट इसलिए आ रहा है क्योंकि हमें ये फॉन पर्चेस करना पड़ता है उसके बाद ही हम आपके लिए वीडियो ला पाते हैं तो मैंने इसे 30 days भी यूज़ किया है, एकदम रपटप यूज़ किया है तो मैं आपको आगे ये भी बताऊंगी कि ये फॉन आपको लेना चाहिए या फिन नहीं लेना चाहिए और किन लोगों के लिए फॉन सही रहेगा, किन के लिए नहीं रहेगा सारी चीजे मैं बताने वाली हूँ इस वीडियो में तो वीडियो के end तक जरूर देखना तो चलिए सबसे पहले हम इसकी quick unboxing कर लेते हैं आपको इसका चार्जर मिल जाता है जिसे आप पढ़कर SSC का exam बगरा दे सकते हैं और इसी के साथ आपको ये descends up transparent case मिल जाता है अब हम ज़्यादा इनकी बात नहीं करेंगे सीधे हम phone की तरफ पजाते हैं पर हाँ आपको इसमें sim exactor भी मिल जाता है तो आप सबसे पहले कुछ closer look देखिए phone के सो वाइस आपने इस phone के closer look देख लिए है design मुझे बहुत ही जादा पसंद आई है और जो aural light है जब aural light blink करती है तब phone तो और ही जादा अच्छा लगता है आपके यहाँ पर back में glassy panel मिल जाता है आप phone को ये use करते हैं तो आपकी fingerprint के निशान तो लगते हैं बट उतने जादा चेक नहीं होते हैं आपकी जो side के frame बगेर है वो plastic के मिल जाते हैं left side में आपको power button और volume up down button मिल जाती है नीचे side में आपको speaker मिल जाता है type c का गड़्धा यहाँ पर mic मिल जाती है then आपको यहाँ sim slot मिल जाती है weight इसका मिल जाता है 175 gram का इसका weight है जो की काफी जादा light weight है तो आपको use करने में कोई भी problem बगेरा नहीं होंगी आपको इस phone में display मिल जाता है 6.78 inches 1 million full HD curve amyloid display मिल जाता है 120 hertz के साथ चो की काफी जादा smooth चलता है और इसी के साथ हमने इसे आउटडोर बगेरा में भी use किया था neat to keep brightness मिल जाती है आपको 1300 की तो आउटडोर में use करने में आपको कोई भी problem नहीं होगी brightness की according और हमने इसमें content बगेरा भी watch करके देखा था तो आप 4K में, Full HD में, YouTube बगेरा, वीडियो बगेरा watch कर सकते हैं और इसमें आपको न सिंगल speaker मिल जाता है तो सिंगल speaker मुझे इसका decent ही लगा अगर double speaker होता तो और भी अच्छा होता और इसमें आपको vibration normally मिल जाता है जो कि सभी फोनों में है इसमें सबसे खास तो इसका camera है जो कि मैं आगे बताने वाली हूँ connectivity की बात कर लेते हैं इसमें 5G का support मिलता है प्लस उसी के साथ आप 10 band मिल जाते हैं जैसी कि Wi-Fi 6 मिल जाती है Bluetooth मिल जाता है और इसी के साथ आपको इसमें बीव के तरफ से एक डालर मिल जाता है जिससे आप automatically call recording कर सकते हैं आपको कोई भी third party application को download करनी की ज़रूद नहीं है आपको setting मेर जाकर उसे enable करना पड़ेगा पहले डालर को उसके बाद आप किसी को भी call करेंगे तो automatic call recording होने लगेगी processing की बात कर लेते हैं आपको इसमें media take 7200 octa core processor मिल जाता है इसी के साथ android version 30 मिल जाता है और इसमें आपको fun touch OS मिल जाता है जिसमें आपको बहुत ही जादा amazing और hidden features मिल जाते हैं तो उनकी वीडियो भी हमने बना दी है आपको link description पर मिल जाएगी या फिर मैं यहाँ i button पर भी दे दूँगी तो आप उहाँ से जाकर features वाली वीडियो भी देख लीजेगा इसमें आपको processor बहुत अच्छा दिया गया है तो आप multitasking वगेरा करेंगे न तो आपको कोई भी problem नहीं होगी आप इसमें gaming बगेरा भी कर सकते हैं तो gaming में यह phone जादा heat नहीं होता है प्लस इसमें cooling chamber भी लगा हुआ है जब भी आप gaming बगेरा करेंगे न तो phone heat बगेरा नहीं होता normally सबी phone तो heat होते हैं बट इसमें cooler लगा हुआ है तो आपका phone normally जैसे heat तो होगा बट जादा overheating नहीं होगी चलिए अप camera की बात कर लेते हैं आपको इसमें 64 megapixel का man camera मिल जाता है 2 megapixel का death camera मिलता है जो कि portrait photo लेने में बहुत जादा help करता है और आपको यहाँ पर aura light भी मिल जाती है और सामने आपको selfie camera मिल जाता है 16 megapixel का तो हमने इसमें day में नाइट में कुछ photo भी ली थी इस camera से तो आप यहाँ पर देख सकते हैं उनकी photo भी जाता है किस type से आई हैं आप मुझे comment में ज़रूर बताना आप इसमें 4K तक की video suit कर सकते हैं 4K 30fps में और 1080p में करेंगे तो आप 60fps में video recording कर पाएंगे rear camera से और selfie camera से आप 1080p 30fps में बस video recording कर पाएंगे तो आपको इसमें 400 mh की battery मिल जाती है तो 22 minute में यह 50% charge हो जाता है काफी fast charger है और guys इस phone से ना काफी जादा कमाल की photo और video निकलती है तो हमने अलग से एक video बनाया है इसके camera test वाला तो link आपको description पर मिल जाएगी आप वह से जाकर video को check out कर लिजेगा आप low light में या फिर day में बहुत ही अच्छी video सूट कर पाएंगे और बहुत अच्छी photo निकाल पाएंगे इस phone से अब मैं अपना और नेश review देती हूँ multi-dasking बगेर भी आप इस phone में बहुत अच्छी से कर सकते हैं और जो इसका camera है ना camera भी बहुत ही जाद कमाल का मिल जाता है जिसमें आप photography और वीडियो गड़ाफी दोनों ही बहुत अच्छी कर सकते हैं low light में भी आप बहुत अच्छी video बना सकते हैं और photography भी कर सकते हैं बस मुझे इसमें एक ही कमी लगी कि इसमें ना single speaker दिया गया है अगर double speaker होता तो और भी अच्छा होता बाकी overall ये जो phone है वो बहुत अच्छा है बस मुझे इसमें एक ही कमी लगी जो कि है वो speaker की और अगर single speaker दिया गया है तो यहाँ पर 3.5 mm का jack भी देना चाहिए था आपको के ये phone कैसा लगा मुझे comment में जरूर बताना और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो please share वीडियो को like कर देना और ऐसे वीडिकली चैनल को subscribe करके bell notification को all पर select करना तो बिलकुन भी नहीं भूलना अब हम मिलते हैं next वीडियो में thanks for watching this video